अब यही है जो हम उस दिन बाते कर रहे थे, पवित्रा आत्मा का प्रमान, समझे? पवित्रा आत्मा का प्रमान कि आप वचन को स्विकार कर सकते हैं, ना कि किसी तंत्र को परंतु इसपस्ट समझ है, आप कैसे जानते हैं कि वचन इसपस्ट है, इसे समझते हैं? इस पर ध्यान दें, ये स्वेम में प्रमानित है अच्छा आप कहते हैं, मैं इसे करते हुए देखता हूँ और वो ओ हाँ, जाड़ी भी उसी प्रकार रहती है, समझे परन्तु ये संपूर्ण वचन है दुलन होने के लिए आपको उसका भाग होना है वो वचन है, देखा और ये इसका कौन सा भाग है वो वचन जो आज के लिए प्रतिग्या किया हुआ है, जब वो अपनी दुलन को बुलाता है उसका भाग बने आप समझे अब इसमें चूके नहीं, ध्यान दे और वो इसे उप्युक्तिस्थान बनाता है कि अनंतता में रहें अब ध्यान दे ये अब तक उस सहसर स्रताबदी के राज्जे का उलेख नहीं, हजार वर्ष नई प्रत्वी नहीं है सहसर स्रताबदी का राज्जे एक भिन राज्जे है ये ही जिसमें हम जाते हैं, सहसर स्रताबदी परंतु ये नई प्रत्वी, नई आकाश नहीं है, नहीं नहीं ये तो केवल विश्राम का इस्थान है, देखिए, एक विश्राम का समय ना कि नई आकाश और नई प्रत्वी क्योंकि आप देखते हैं, सहसर स्रताबदी में, हमारी बहुत सी चीजें इसमें नहीं जाएंगी ये तो पुराने साथमें दिन की च्छाया है, उसके संसार के रचने के पश्चाद साथमें दिन उसने अदन में विश्राम किया और सहसर स्रताबदी देखे, संसार अब लगबख छे हजार वर्ष पुराना है समझे, हर दो हजार वर्ष में इसका विनाश हुआ, देखा पहरे दो हजार में बाड आई, और उसने इसका बप्तिस्मा किया, किस से? जल से अगले दो हजार वर्ष येसु इसे पवित्र करने आया, और इस पर दावा किया, इस पर अपना लहु गिराया, इसे अपना कहा ठीक है, मैं फिर आउंगा, ओ, अब एक राजा के समान, अपनी रानी के साथ और दूसरे दो हजार वर्ष में, वो क्या करता है, वो आता है और अपना विश्राम का समय देता है और इसे जला देता है, और अपनों के लिए इसका दावा करता है, अपनों को फिर से इस पर वापस लाता है अब ध्यान दे, सैश हताबदी सिद संसार नहीं है, ये सात्वे दिन की छाया है तब श्वेच सिहहसन का निया आया आता है देखिए, अब भी नयाए है, हम अब भी समय में हैं, सैश हताबदी में ये एक हजार वर्षों का दिन है, ये एक समय तत्व है अब इसमें नई पिर्थी को ना मिलाएं, अब क्योंकि ये नहीं है आप मुझसे ये कह सकते हैं अब मैं अनुआ करता हूँ कि कोई मुझसे कह सकता है अब भाई ब्रणम, अब आप क्या करने जा रहे हैं आप अपने साथ से बाहर हो गए, अब आप कहा करने जा रहे हैं अब आप विधानवादी हैं, जो कि मैं हूँ, मैं विश्वास करता हूँ कि परमेश्वर भी है ध्यान दे, आप विधान के परतीक से बाहर निकल गए क्योंकि यदि आप साथमें दिन के आगे कुछ भी रखने जा रहे हैं, तो फिर आप इसे कैसे लेंगे अब आप कहा जा रहे हैं ठीक है, मैं आपका ध्यान किसी चीज़ पर लाना चाह रहा हूँ, देखिए नहीं, मैं नहीं हूँ, मैं अब भी विधान से बाहर नहीं हूँ, यहां मेरे पास दूसरा वचन है और इसमन रखें, यह सारा का सारा पूरा होना है, इसका हर बिंदू, समझे अब आप कहते हैं, भाई बर्णम, आप इस लीक पर कुछ और रखने का यतन कर रहे हैं, सात्मे दिन के आगे, यह सात्मा दिन सबत जैसे कि परमिश्वन ने पिर्थवी को बनाया और छे दिन परिशरम किया और सात्मे में विशराम किया, यह समय का प्रतीक था, समय का परंतु मैंने अभी अभी यहां कहा हम अनन्थ हो गए हैं इसलिए अब आपका प्रतीक कहा है, आपने कहा आप छायवादी हैं, इसलिए आप अब छाया से अलग हो गए हैं नहीं नहीं, मैंने हुआ, इसलिए हम थोड़ा से देखें यदि हम हुए हैं हम लेवेवस्था में चलें, पीछे लेवेवस्था 23 वांदी आए मैं चाहता हूँ आप लेवेवस्था पर ध्यान दें, जहां हम बीते रविवार में थे या पिछले, यहीं जहां से मुझे विचार मिला, ठीक यहां लेवेवस्था का 23 वांदी आए और 26 वांद, अब इसमन रखें, वहां साथ पर्व के दिन हैं, तुरोहियों का पर्व, जोपड़ियों का पर्व, पूलों को हिलाने का पर्व, यह सारे, वहां साथ महां पर्व के दिन हैं, यह केवल साथ कलेशियाई युगों की छाया थी, अब आप इसमन करें, एक से दूसरे के बीच में कितने सबत थे, देखिए, साथ सबत, पेंटिकोस्तल और तुरोहियों के बीच, जो कि साथ कलेशियाई काल थे, और वहां साथ पर्व के दिन, जो साथ कलेशियाई युगों का पर्तीक हैं, गिंतियों को चलाते रहें, कहते हैं, अच्छा, अब भाई बर्णम, आप तो बहार हो गए, आपको अपने साथ मिल गए, ठीक है, हम अंतिम पर्व को लें, जो जोपणियों का पर्व है, अब यहां चछतिसमें पत पर ध्यान दें, साथो दिन यहवा के लिए हवे चड़ाया करना, फिर आठवे दिन तुम्हारी पवित्र सभा हो, वहां एक और पवित्र समय आ रहा है, तुम्हारी पवित्र सभा हो, और यहवा के लिए हवे चड़ाना, वह महा सभा का दिन है, और उसमें परिशरम का कोई काम ना करना, अब हमारे पास आठमा दिन है, अब वहां के वर साथ दिन हैं, परन्तु यहां हम आठमे दिन के लिए बोलते हैं, पवित्र सभा, सभा, ध्यान दे, इसमें कोई कारें ना करें, आठमा दिन क्या, वापिस पहले दिन पर, यह क्यों अन्ता के लिए बोलता है, जैसे कि बिना किसी इस्थान पर रुके, चार और घुमती रहती हैं, आमीन, क्या आप इसे देखते हैं, ध्यान दे, यह आश्वे दिन पर भी था, अन्तिम दिन, जोपणियों के पर्व दिन, ध्यान दे, इसके पश्चात, अन्तिम पर्व दिन के पश्चात, अन्तिम कलेसियाई काल के पश्चात, पिर्थवी पर अन्तिम साथ दिन पूरे करने के पश्चात, सह्ष शताब्दी के बाद ये पवित्र सभा आती है इसमन रखें ये जूपडियों का पर्व है जूपडियां का एकतर होने के इस्थान आमीन जहां सह्ष शताब्दी में बाइबल ने कहा वे घर बनाएंगे वे बसेंगे परंतु नई पिर्थिवी में वो पहले ही चला गया और इस्थान तयार किया ये बनाया हमें इसके बनाने से कुछ लेना देना नहीं आमीन अनंत है ओ मैं बस वचन से प्रेम करता हूँ एक पवित्र सभा आठमा दिन जो कि केवल साथ दिन है तब आठमे दिन जो कि वापिस फिर पहले दिन पर आता है वापिस ठीक पहले दिन पर आता है आठमा दिन पवित्र सभा है दियान दें साथ दिन पुरानी सुष्टी के साथ है संसार का समय साथ दिनों ये सहश्रत अब्दी है विश्राम दिन जैसे कि परमेशन ने साथ दिनों कारे किया साथ वे में विश्राम किया परंतु आप अब भी समय तत्व में हैं मैं अनतता के विश्राम में नहीं बोल रहा हूं परन्तु आप देखिए आठमें दिन जैसी कोई चीज़ नहीं है आप फिर वापिस पहले दिन पर आते हैं देखिए पहला दिन सबत पुरानी विवस्था के विश्य में बोलता है जिसे बीच जाना है सबत का पालन करना जो की बीच गया था मैंने कहा दूसरे में बदल गया ये बीच नहीं गया ये केवल बदल गया उस पुराने नियम से किस अबता के विश्य दिन का पालन करना ये शाय उननिस में अध्याए में कहा मैं विश्वास करता हूँ अठाईस उननिस में कहा आगया पर आगया थोड़ा यहां थोड़ा वहां है जो अच्छा है उसे कसकर पकड़ रहो कब कपाते होंटों और अन्य भाशा से मैं लोगों से बात करूँगा और इसी में विश्राम है देखा आप जीवन में परवेश करते हैं ना कि दिन का पालन करना या च्छाया पाल उसने कहा यहां इबरानियों चार अध्याए में तुम दिनों और परतीकों को मानते हो और इस परकार की चीजें मैं तुम्हारे अनुबाओं से डरता हूँ देखिए हम निश्च दिनों और आज्याओं से होकर नहीं पार हुए आप मिर्तियों को पार कर अनन जीवन में परवेश कर चुके हैं ना कि दिनों और समयों तुम अनन तता में परवेश कर चुके ये पवित्र सभा है बलकि सभा साथ दिन ध्यान दें जो की बीट गए या मैंने कहा दूसरे में बदल जाएगा आठमा दिन नई स्रिष्टी से वेवार देखिए पुरानी स्रिष्टी नहीं आठ दिन नई स्रिष्टी क्योंकि ये आठमा दिन था कि हमारा प्रभू मिर्तकों में से जी उठा ये आपकी दूसरी सभा है पवित्रताई सबत का कोई विचार नहीं किया गया जोपडियों का पर्भ इसका पर्भ और पेंटेकोस्तल का पर्भ येशु मिर्तकों में से जी उठा हमारे नियायोचित के लिए आठमे दिन में साथ सबतों के पश्चात या साथ दिनों के साथ कली से एक काल येशु मिर्तकों में से जी उठा आठमा दिन जो की पवित्र सबाह है देखिए जो की पहला दिन है देखिए जो आपने किया समय के साथ बीद गया और आप फिर अनंतता में आ गया ना की दिनों को मानना और सबतों को मानना और नया चांद और इस प्रकार की चीज़ें परन्तु जा चुकी आपके रूप को बदल दिया ना की नस कर दिया महिमा हो परन्तु मिर्तियों से पार होकर अनंत जीवन में परवेश किया ओ बाइबल हमें क्या सिखाती है देखिए एक से निकल कर दूसरे में कर दो दो से आपके बाएबल ना को बसक कर दो एके साथ कियां